हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं BSc part third botany honours paper 5 का टॉप टेन क्वेश्चन। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करें क्वेश्चन को। आपका डायरेक्शन दिया हुआ है, answer five questions selecting at least one from each group, यानी इसमें तीन ग्रुप दिया हुआ है, ग्रुप ए बी सी। इसमें से कम से कम एक क्वेश्चन हर एक ग्रुप से ले, ले लेना है और इस तरह से आपको पांच क्वेश्चन देना है। यानी एक एक क्वेश्चन लेते हैं तो तीन ग्रुप से तीन क्वेश्चन हो जाएगा और दो क्वेश्चन के लिए जो है कि आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं किसी भी ग्रुप से। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करें। ग्रुप ए में है पहला question, write short notes on any three of the followings. A option है passive absorbing of minerals, B है सोमरेजेंस, सी है लिम्बिशन, डी है एंटी ट्रांसलेशन, ई है प्लाज्मोलाइज। दूसरा क्वेश्चन है what is transpiration, describe the mechanism of transpiration in plants. चौथा क्वेश्चन नहीं, तीसरा question, what do you mean by ascent of sap, discuss the process in the light of modern research और transpiration is a necessary evil, discuss. चौथा क्वेश्चन है explain the mechanism of trans translation of salots in plants. यह था चार क्वेश्चन। अब ग्रुप बी की बात करें तो ग्रुप बी में पांचवा क्वेश्चन है what are enzymes, describe the mode of action of enzymes. छठा question, give an account of light reaction of photosynthesis. सातवां question, describe various step of Krebs cycle and their importance. Eight question, write short notes on any three of the following. A में है ऑक्सीडा ऑक्सीडेटाइन, बी है फोटोरेस्पिरेशन, सी है एमिनो एसिड, डी है क्लोरोप्लास्ट, ई है बीटा ऑक्सीडेशन। अब ग्रुप सी की बात करें, ग्रुप सी में नौवा क्वेश्चन है describe the role of gibberellins in plant growth and development. Tenth question यानी दसवां क्वेश्चन है write notes on any two of the following. A option है शॉर्ट डे प्लांट, बी है biology of annexin, C number है साइटोकाइंस, डी है फोटोट्रोपिज्म, ई है नेस्टिक मूवमेंट। और describe the method of plant bearing used for crop improvement. दोस्तों यह था आपका दस क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।